आप सभी का स्वागत है हमारे channel Haryana update daily news के अंदर। Rewari की बड़ी खबरें जानने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। वीडियो को शुरू करने से पहले आपको बता देता हूँ, Rewari की सारी बड़ी खबरें इस चैनल पर, हमारे चैनल पर सबसे पहले आपको मिलेंगी। तो वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले आपको बड़ी खबर मैं बता देता हूँ, Rewari में इस आदमी का पुतला फूका। तो देखिए, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, कांग्रेस नेता जो adhir rankan है उनका पुतला फूका जा रहा है। और आप सभी ने सुना भी होगा और मैं फिर भी आपको बता देता हूँ, ऐसा इसलिए किया जा रहा है क्योंकि adhir rankan Chaudhary ने राष्ट्रपति द्रौपदी, द्रौपदी मुर्मू है उनकी अशोभनीय टिप्पणी की थी उनके ऊपर। और आपको बता देता हूँ, उन्होंने adhir rankan ने राष्ट्रपति के लिए राष्ट्रपत्नी, देखिए ध्यान से सुनिए, राष्ट्रपत्नी शब्द का इस्तेमाल किया था राष्ट्रपति की जगह। इसको लेकर गुरुवार को जिला अध्यक्ष हुकमचंद यादव की अगुवाई में भाजपाइयों ने adhir rankan का पुतला फूका है। इसके बाद ये भी कहा गया है कि भाजपा ने यह भी कहा है कि देश में पहली बार ऐसी घटना हुई है जो आज तक लोकतांत्रिक देश में कभी भी नहीं हुई। एक आदिवासी महिला है जो कि इतने बड़े पद पर बैठी है और उनको ऐसी बात कहना बहुत ही शर्म की बात है। इसके बाद दूसरी बड़ी खबर आपको बता देता हूँ, Rewari में 20 वर्षीय युवती डूबी। देखिए बड़ी खबर आपको बता देता हूँ, जिला के गाँव आशिया की निकट, आशिया की के निकट गुरुवार, देखिए मतलब गुरुवार सुबह पैर फिसलने के बाद एक युवती जवाहरलाल नेहरू जो कैनाल है उसमें डूब गई। सूचना के बाद पुलिस पहुँची, पुलिस ने युवती की तलाश की जिसके बाद उसका शव बरामद हो गया। घटना के संबंध में पुलिस ने सामान्य करना कार्रवाई की और उसके पश्चात शव का पोस्टमार्टम कराकर परिजनों को सौंप दिया। पुलिस ने यह भी बताया कि गाँव आशिया के निवासी सुभाष चंद की नहर के दूसरी तरफ प्लाट है और यह पंचायत की तरफ से आवंटित किए हुए हैं, जो कि सभी नहर के पार है। गुरुवार सुबह लगभग करीब 8 बजे सुभाष की 20 साल की बेटी प्लाट में पशुओं को चारा डालने के लिए गई थी और नहर के निकट से गुजरते समय उसका पैर फिसल गया और वह नहर में गिर गई। नहर में पानी की जो मात्रा काफ़ी ज़्यादा होने के कारण युवती डूब गई। सूचना के बाद गाँव के लोगों के साथ परिजन भी मौके पर पहुँचे और पुलिस को इसकी सूचना दी। लगभग 2 घंटे की मशक्कत के बाद नहर से युवती का शव बरामद किया गया, जो कि आप स्क्रीन पर देख भी सकते हैं। इसके बाद तीसरी बड़ी खबर आपको बता देता हूँ। तीसरी बड़ी खबर है कि इंदिरा गांधी यूनिवर्सिटी मीरपुर में दाखिले की अंतिम तिथि 11 अगस्त। देखिए आपको बता देता हूँ, आईजीयू में आप सभी ने सुना होगा, मैंने पहले भी बताया था कि 11 अगस्त तक अंतिम तिथि आप अपने फॉर्म भर सकते हैं एडमिशन के लिए इंदिरा गांधी यूनिवर्सिटी में। हालाँकि कुछ लोग ये भी पूछ रहे थे कि सर बी फार्मेसी में एडमिशन के लिए क्या करना होगा, तो आपको बता देता हूँ बी फार्मेसी की जो एडमिशन वो आईजीयू की साइट से नहीं होगा। उसके लिए आपको W W W dot H S T E S site पर जाना पड़ेगा।
इस साइट पर जब आप जाओगे वहीं से ही आपको एडमिशन होगा बी फार्मेसी का और उसके लिए एंट्रेंस एग्जाम भी होगा। और आपको बता देता हूँ, आपको कुछ भी पूछताछ करनी है इंदिरा गांधी यूनिवर्सिटी के एडमिशन के लिए तो मैं आपको नंबर बता देता हूँ। देखिए ये हेल्पलाइन नंबर है जो कि आपको हर जगह मिल जाएंगे। इन सभी नंबर पर आप जो भी आपकी इंक्वायरी हो एडमिशन से रिलेटेड कुछ भी आप पूछ सकते हैं, एंट्रेंस एग्जाम से रिलेटेड कोई भी आपको दिक्कत हो या परेशानी हो तो आप इन नंबरों पर पूछ सकते हैं। और इसके बाद आज की आखिरी खबर आपको बता देता हूँ। आज की आखिरी खबर है delhi jaipur highway पर जाम। देखिए delhi jaipur highway पर ज़बरदस्त जाम लग रहा था और जाम लगने का कारण आप स्क्रीन पर देख ही सकते हैं कि पानी ज़्यादा भरा हुआ था। लगभग आपको बता देता हूँ कि कल के दिन बारिश कभी आ रही थी कभी रुक रही थी, ऐसा हाल था। लेकिन रात को अच्छी बारिश हुई थी, लगभग साढ़े आठ बजे शुरू हुई थी बारिश और कई जगह रात दस बजे तक बारिश हुई थी। इसके बाद भी थोड़े बूंदाबांदी तो होती रही, इस कारण काफ़ी जो जल भराव देखने को मिला। और आपको बता देता हूँ delhi jaipur highway पर बहुत ज़बरदस्त जाम लगा हुआ था। और अगर बात करें rewari शहर के अंदर की तो सर्कुलर रोड पर जो नाईवाली का चौक है उसके बाद घुटनों तक पानी जमा हो गया था। इससे ड्यूटी से जो लोग आ रहे थे उनको काफ़ी परेशानियां झेलनी पड़ी। लोग जो हाथों में जूते उठाकर पानी को पार करते नजर आए। dharuhera में भी जाम की स्थिति थी बारिश के कारण। हालांकि आपको बता देता हूँ बारिश के कारण काफ़ी जगह मतलब दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। rewari की जितनी भी बड़ी खबरें जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। रोजाना आपको rewari की बड़ी खबरें हमारे चैनल पर मिलेंगी। इसी के साथ धन्यवाद।